नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। कौन है जिन्हें Canada में Justin Trudeau दे रहे हैं समर्थन? प्रतिबंधित खालिस्तान टाइगर फोर्स केटीएफ के प्रमुख Hardeep Singh Nijjar के 18 जून को Canada के वैंकूवर में अज्ञात लोगों द्वारा गोली मारकर हत्या किए जाने के कुछ दिनों बाद ही भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर कहते हैं कि तथाकथित खालिस्तान राजनीति का उदय Canada में वोट बैंक की राजनीति से प्रेरित था। आपको बता दें कि देखा गया किस तरीके से जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने अपने ऑस्ट्रेलियाई, ब्रिटेन और कनाडाई समकक्षों से उनके विदेशों में सिख कट्टरपंथी के बढ़ने और भारतीय संपत्तियों के खिलाफ हिंसा और चर्चा की। ऐसा माना जाता है कि ऑस्ट्रेलियाई एनएसए और यूके एनएसए ने भारतीय चिंताओं पर जहां सकारात्मक प्रतिक्रिया व्यक्त की, वहीं कनाडाई एनएसए इससे प्रभावित नहीं हुए, क्योंकि खालिस्तान समर्थक जगमीत सिंह की New Democratic Party Justin Trudeau सरकार का समर्थन करती है। एनएसए स्तर की बैठकों से ये बिल्कुल साफ था कि कनाडाई सरकार खालिस्तान समर्थकों के दबाव में थी और वे भारतीय हितों की मदद के लिए कुछ नहीं करेगी, जबकि यूएपीए के तहत प्रतिबंधित अमेरिका स्थित सिख फॉर जस्टिस की मदद से खालिस्तान समर्थक खुले तौर पर Canada में तैनात भारतीय शीर्ष राजनयिकों की हत्या करने की धमकी दे रहे थे, जिसमें भारतीय राजदूत और दो महावाणिज्य दूतों की तस्वीरें पोस्टरों पर छपी हुई थीं और उनके सर पर इनाम रखा हुआ था। माना गया, साफ तौर पर आपको बता दें किस तरीके से जो Hardeep Singh Nijjar एक घोषित आतंकवादी था, जिसके खिलाफ भारत में कम से कम 10 मामले दर्ज थे। उसके खिलाफ इंटरपोल द्वारा रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था और वह Canada स्थित गैंगस्टर हर्षदीप सिंह, रिंकू बाहला और गोल्डी बराड़ का गुरु था। वह ऑस्ट्रेलिया स्थित गुरजंत सिंह और पाकिस्तानी स्थित लखवीर सिंह रोडे के साथ पंजाब में साफ तौर पर कॉन्ट्रैक्ट हथियारों और भारत में हथियारों की अवैध तस्करी में शामिल था। जलंधर में जारी पासपोर्ट पर 8 जुलाई 2020 को Canada के सारे, आपको बता दें जिस तरीके से देखा गया कि फरार हुए हर्षदीप सिंह डल्ला के खिलाफ राज्य पुलिस द्वारा कम से कम लगभग सैंतीस एफआईआर दर्ज की गई थी। हालांकि अभी भी उनके पास भारतीय पासपोर्ट है। डल्ला सरे में अपनी पत्नी और बेटी के साथ रहते हुए पंजाब और Canada में भारतीयों को खुलेआम धमकी देता है।
वह खालिस्तान टाइगर फोर्स से जुड़ा हुआ है और खालिस्तानी संबंधों वाला एक अंतर्राष्ट्रीय गैंगस्टर है। गैंगस्टर और माफिया डॉन सतिंदरजीत सिंह बरलाड उर्फ गोल्डी बरलाड 15 अगस्त 2017 को भारतीय पासपोर्ट पर Canada गया था। वह लॉरेंस बिश्नोई गिरोह का एक सक्रिय सदस्य है, जिसके खिलाफ भारत में हत्या, हत्या के प्रयास और हथियार तस्करी के कम से कम तेरह मामले दर्ज हैं। उसके नाम पर इंटरपोल का रेड कॉर्नर नोटिस है और गिरफ्तारी वारंट भी है। जैसे कि ट्रूडो भारत पर आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाते हैं, लेकिन वे Canada स्थित गैंगस्टर हर्ष डल्ला को लेकर आंख मूंदते हुए, जिसने सोमवार को पंजाब के मोगा जिले में कांग्रेस नेता और अजीतवाल ब्लॉक के अध्यक्ष बलजिंदर सिंह बल्ली की गोली मारकर हत्या करने की जिम्मेदारी ली थी। हकीकत यह है कि अभिव्यक्त की स्वतंत्रता के नाम पर Canada में भारतीय राजनयिकों और प्रवासी भारतीयों को खुलेआम निशाना बनाने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई ना करके ट्रूडो भारत के साथ राजनीति कर रहे हैं, जबकि उन्हें सोचना चाहिए। इससे जुड़ी तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।